जैश्री महाकाल जैमा का मख्या हम गुरु कराल रूतर तारा कालाचाया महाराच आप सभी का पुना स्वागत करते हैं हमारी इस यूचिप चैनल महातर तो गया 2000 पीस के अंदर का मख्या में सभी का कल्यान करें सभी की जीवन में रंगतु मंगत लाए सभी के को पॉजिटि पुरानी चैनल के साथ सथ एक नए चैनल हमने बनाया उसको भी आप सभी जो है फॉलो करें और सब्सक्राइब करें खेर समय व्यर्थ ना करते हुए हम आपको एक नया तंत्र टॉपिक बताते हैं मसानी का चुराहा जगाने की विधी जैसे कि सभी ने सुना है कि माता मसान मताशितला देवी जो है अधिश्ठात्री है जो है तंत्र विध्या और जो है काले जादू की हर क्रिया जो है चुराहे से होकर के ही निकलती है जायब आप शम्शान की कोई पोजा करें भले किसी भी प्रकार की कोई पोजा करें तब तक जागरित नहीं होगी जब तक जो ह वाली शक्ति को जागरित ना किया जाए तो ये शक्तियां मूल रुक में तभी आपका काम करेंगी जब चुराहे के उपर जाकर कि इनकी त्रिप्ति किये जाए इनको भेंट प्रसादिया बली दी जाए तो जैसे कि हमने कल की वीडियो में भी बताया था कि इस प्रकार से चुराहे के उपर जाकर कि जो है आपकी हडिया उतरती है या उतारन उतरते है लेकिन अब बताये कि चुराहे को कीला कैसे जाता है क्योंकि चुराहे के उपर जो है बहुत साई शक्तिया निवास होती है और मसानी के चुराए को कीलना बहुत ज़गर किसी के ओपर मानलो मशान दोश हो जाए जिसके कारण वे प्रकार के होता है, सूखिया मसान अगर किसी के ओपर हो जाए तो इनसान सूख सूख के मर जाता है, मतलब उसका पूरा खून नकरात्मक शक्तियां पी जाती है तो इंसान सुख सुख के सुख सुख के मर जाता है ऐसी अगर किसी के ओपर जो है कालिया मसान छोड़ दिया जाए तो उस इंसान का सारा का सारा खून काला पड़ जाता है उसका मस्तक काला हो करके मतलब अंत में वह इंसान तड़प के बिमारी से मरता है या कैंसर की या कोड की बिमारी से उसी प्रकार से कीरकटा मसान होता है अगर मान लो किसी के पर तो शरीर के अंदर उसके पथरियां या पथर हो जाते हैं उस इंसान के पेट के अंदर तो उसी के दोरा उसकी मृत्तिय हो जाते हैं मटलब है अगला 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 दोस्रों के निवारण के लिए सिर्फ एक मशानी का चुराहा जगाना पड़ता है अगर मशानी का चुराहा जाग गया तो समझ लो कि तुम्हारी आदे से ज्ञादा जो है प्रोब्लम तुम्हारी सॉल्व हो जायगी तो इन से बचने के लिए, अच्छे तरीके से सुरुक्षा प्राप्त करने के लिए इनसान को जो है क्रिया के मादियम से इनका उतारन करना पड़ता है अगर किसी के ओपर से ये सब दोश उतारने हैं या किसी को इन दोशों से मुक्त करना है या इन समस्याओं की किसी के लाइलाज बिमारियों को ठीक करना है तो कोई बोलता है कि ला इलाज बिमारी उसको हो गए किन्तु किसी भी भक्त की चोंकी के ओपर जाने से या उसके द्वारा कोई अनुष्ठान करने से वो ठीक हो जाते हैं जो डॉक्टर ठीक नहीं कर पाते हैं वो सादक ठीक कर देते हैं क्योंकि उनके पास ये इलाजों को करने के लिए इस बिमारी को काटने के लिए शब्द होते हैं कलम होती है उनके पास और इनी के माद्यम से जो है वो जो है अपनी क्रियाओं को अंजान दे पाते हैं ला इलाज से ला इलाज जो है बिमारीयों को ठीक कर देते हैं और लोग जो है संसार के अंदर प्रसिद्धी जो है करते हैं और साथ में भगोती का नाम भी उचा होता है भक्ती का नाम उचा होता है चौंकी का नाम उचा होता हुता है उसको जो है चुराहे पर जा करके भी उतारा जा सकता है तो उस वक्ति इंसान को जा करके चुराहे पर नहलाना पड़ता है उसी के वस्तरों को वहीं पर चुड़वा देना पड़ता है और उस समय मंत्र पढ़ने पड़ते हैं और यह मंत्र जो है हम यहां पर नहीं बता सकते उनको बताएंगी जो दिक्षित होंगे जो संसार कल्यान की भावना को अपने हृदय के अंदर समाहित करके रख रहे होंगे और वो सादक जो मेहनत करने वाले होंगे और हमारी शिश्य होंगे सिर्फ गिने चुने शिश्यों को ये मिलेगा हर शिश्य को मिलने वाला है नहीं तो महामाय की कृपा से बिटा मंत्र जाप करना पड़ता है उसके ओपर बैठ करके अगर किसी को जागरित भी करना पड़ता है करना होता है तो कच्चे चुराहे के ओपर जो है श्रमशान की कुछ चीज़े दबानी पड़ते है और यंत्र दबा करके उसके ओपर बैठ करके तपस्या करनी पड़ते है कुछ समय तक सवा महिना सवा दो महिना प्रतेक शनिवार को जा करके उसके प्रबैट करके पूजा करके आनी पड़ती है वह वस्तर उतार करके चुराहे पे कच्चे चुराहे पे किसी जंगली चुराहे पे जहां पे किसी इंसान का वासना हो मतलब इंसान आता जाता ना हो डिस्टरॉब क के ओपर ऐसा हो गया तो काली मिरिच दे करके मंतर से अगर पढ़ दे तो उसके अंदर की पूरी की पूरी बिमारिये खत्म हो जाएंगे और बाद में भेंट स्वरूप उसकी जो है जो है चुराहे के ओपर पहुंचवा दी जाएं तो समझ लो कि उस इंसान का सारा का सारा रोग बादा बिलकुँ ठीक हो जाएगी भूत प्रेट बादा ठीक हो जाएगी अलग अलग प्रकार के मसानी दोस उसके निवारन हो जाएगा भूत प्रेट डाकनी साकनियों से उसको सुरक्षा मिल जाएगी और किये कराय का सरवनाश हो जाएगा लेकिन ये तभी होगा जिस समय आप मंत्रे जाप करेंगे सिध्धी करेंगे और जो है शरीर को महनत देंगे मतलब महनत करेंगे शरीर को कष्ट देंगे इस चीज में तपेंगे साधनागनी में तो ये चीज जो है आपको करनी पड़ेगी, अधिक से अधिक इसको कर सकते हो, तो यहाँ पर पूर्ण विधान तो हम नहीं बता सकते हैं, पर इतना बता सकते हैं कि उन सादकों के लिए निर्वारा है, जो स्रमशान सादना पहले कर जूके हर सादक इसको नहीं कर सकते हैं. और जो दिख्शा लेना चाहता है वह दिख्शां के लिए हमें वट्साप पर मैसेज कर दें अपनी डिटेल्स के साथ जो हमने बताई थी और हमारे सेकंड यूटीब चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे एक हजार का भी अगर उसके उपर टार्गेट कम्प्रीट हो गया तो समझ लिजे हम महाँ पर लाइव आ सकेंगे तो और साथ में हमारे इंस्टाग्राम पर हमें फोलो करिए जैए कमन खेमा